हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है दस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस और यह हमारी एक सौ चौबीसवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों MpGK से रिलेटेड और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी आपको डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उसका आंसर ज़रूर करेंगे। दोस्तों आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है, वो प्रीवियस डे का एक क्वेश्चन है, उसको आप टिक करके आंसर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में MadhyaPradesh के किस शहर में we the woman कार्यक्रम आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में we the woman कार्यक्रम आयोजित किया गया है। जेंडर गैप की समस्याओं को लेकर यह कार्यक्रम आयोजित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है भोपाल की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको भोपाल के बारे में बता दें। भोपाल को झीलों का शहर भी कहा जाता है। MadhyaPradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना भोपाल में की गई थी। ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भी भोपाल में ही स्थित है। आपको बता दें विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही लगाया गया है और प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया है। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, दो और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थी। तो दोस्तों इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस बैंक ने मुद्रा पेटी के लिए नए नियम जारी किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है आर बी आई। हाल ही में आर बी आई ने मुद्रा पेटी के लिए नए नियम जारी किए हैं। हाल ही में करेंसी चेस्ट को लेकर नियमों में बदलाव किए गए हैं। कुछ नियम आपको बता दें, स्ट्रांग रूम का एरिया पंद्रह सौ वर्ग फीट होना चाहिए, चेस्ट बैलेंस लिमिट एक हज़ार करोड़ रुपए होना चाहिए। दोस्तों अब ये मुद्रा पेटी क्या है आपको इसके बारे में बता दें। मुद्रा पेटी वह स्थान है जहां बैंकों में मुद्रा रखी जाती है। पैसों को जिस जगह सुरक्षित रखा जाता है उसे मुद्रा पेटी कहते हैं। दोस्तों अब बात आई है आर बी आई की, तो आपको आर बी आई के बारे में बता दें। इसका full form Reserve Bank of India होता है। इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और गवर्नर है शक्तिकांत दास। तो दोस्तों इतना आपको आर बी आई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में सबसे पहले किस राज्य में वोट डले हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस के वोट डले हैं। अरुणाचल प्रदेश में I T B F के जवानों यानी इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस ने दो हज़ार उन्नीस चुनाव के वोट डाले हैं। पोस्टल बैलेट के माध्यम से चुनाव किया गया है। दोस्तों इन वोटर्स को सर्विस वोटर्स कहा जाता है।
दोस्तों अब बात आई है अरुणाचल प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें, मैप में ये जगह अरुणाचल प्रदेश को दर्शाती है। अरुणाचल प्रदेश की स्थापना बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। गवर्नर हैं वी डी मिश्रा, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। तो दोस्तों इतना आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सी आर पी एफ ने अपना कौन सा शौर्य दिवस मनाया है? जिसका सही ऑप्शन है चौवनवा। हाल ही में सी आर पी एफ ने अपना चौवनवा शौर्य दिवस मनाया है। हर साल नौ अप्रैल को सी आर पी एफ अपना स्थापना दिवस मनाता है। दोस्तों अब बात आई है सी आर पी एफ की, तो आपको इसके बारे में बता दें, सी आर पी एफ की जो स्थापना वह अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत की गई थी। दोस्तों सी आर पी एफ का मोटो है सर्विस एंड लॉयल्टी। इसके डी जी यानी डायरेक्टर जनरल है राजीव कुमार भटनागर। दोस्तों सी आर पी एफ का फुल फॉर्म होता है central reserve police force. Next question, विश्व बैंक के अनुसार दो हज़ार अठारह में किस देश को सबसे अधिक रिमिटेंस प्राप्त हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है भारत। भारत को दो हज़ार अठारह में सबसे अधिक रिमिटेंस प्राप्त हुआ है। दोस्तों दो हज़ार अठारह में भारत को कुल उन्यासी अरब डॉलर रिमिटेंस प्राप्त हुआ है, जो विश्व में सबसे अधिक है। दोस्तों सेकंड नंबर पर है चीन और थर्ड पर है मैक्सिको। अब ये रिमिटेंस क्या होता है आपको इसके बारे में बता दें। यह वह धन होता है जो विदेश में काम करने वाले व्यक्ति अपने परिवार को अपने देश में धनराशि भेजते हैं। दोस्तों अब यह रिपोर्ट विश्व बैंक ने जारी की है, तो आपको इसके बारे में बता दें, विश्व बैंक की स्थापना जुलाई उन्नीस सौ पैंतालीस में की गई थी। मेंबर देश है एक सौ नवासी। दोस्तों इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हाल ही में बने हैं और इनका नाम है डेविड मलप्स। आपको वर्ल्ड बैंक का मोटो याद रखना है। इसका मोटो है working for a world free of poverty. तो दोस्तों इतना आपको वर्ल्ड बैंक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस स्टेशन का नाम बदला गया है? तो इसका सही ऑप्शन है चेन्नई सेंट्रल स्टेशन। हाल ही में चेन्नई सेंट्रल स्टेशन का नाम बदला गया है। इस स्टेशन का नाम बदलकर doctor M G R railway station किया गया है। यह नाम हाल ही में पाँच अप्रैल से लागू किया गया है। दोस्तों अब ये एम जी आर कौन थे आपको इनके बारे में बता दें। ये A I A D M K party के संस्थापक और तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। एम जी आर का फुल फॉर्म मुरुदुर गोपालन रामचंद्रन है और ये अभिनेता और नेता थे। तो दोस्तों इतना आपको एम जी आर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ए I M A award दो हज़ार उन्नीस में लाइफ टाइम कंट्रीब्यूशन अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है अजीम प्रेमजी। हाल ही में अजीम प्रेमजी को ए I M A award दो हज़ार उन्नीस में लाइफ टाइम कंट्रीब्यूशन अवार्ड दिया गया है। ये विप्रो के चेयरमैन हैं और हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े तीसरे दानी बने हैं।
दोस्तों अब ये ए I M A क्या है आपको इसके बारे में बता दें। ए I M A का full form All India Management Association होता है। इस अवार्ड की शुरुआत दो हज़ार दस से की गई थी। दोस्तों इस अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ उद्योगपति का अवार्ड संजीव बजाज को दिया गया है। संजीव हिंदुस्तान यूनिलीवर के चेयरमैन हैं। तो दोस्तों इतना आपको ए I M A के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय हॉकी टीम के कोच कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है ग्राहम रेड। हाल ही में ग्राहम रेड भारतीय हॉकी टीम के कोच बने हैं। ये ऑस्ट्रेलिया के पूर्व खिलाड़ी हैं और ये अगले साल तक के लिए भारतीय हॉकी टीम के कोच रहेंगे। दोस्तों इनकी कोचिंग में ऑस्ट्रेलिया दो बार चैंपियंस ट्रॉफी जीत चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh का कौन सा संस्थान एन I R F में तेरहवें स्थान पर आया है? तो इसका सही ऑप्शन है आई I T Indore. हाल ही में MadhyaPradesh में I I T Indore N I R F में तेरहवें स्थान पर आया है। हाल ही में एन I R F यानी नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क में आई I T Indore तेरहवें स्थान पर आया है। साथ ही दोस्तों आई I am Indore भी ग्यारहवें से पांचवें स्थान पर आया है। पिछले डे में, प्रीवियस डे में मैंने यह क्वेश्चन आपको बताया था। दोस्तों इस लिस्ट में पहले स्थान पर आई I T Madras है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन MadhyaPradesh में बार काउंसिल के अध्यक्ष बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है प्रबल प्रताप सिंह। हाल ही में प्रबल प्रताप सिंह बार काउंसिल के अध्यक्ष बने हैं MadhyaPradesh में। हाल ही में MadhyaPradesh में बार काउंसिल के चुनाव हुए थे, जहां प्रबल को अध्यक्ष और भूपनारायण सिंह को उपाध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में पहली बार पॉल्यूशन टैक्स शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है लंदन। हाल ही में लंदन में पहली बार पॉल्यूशन टैक्स शुरू हुआ है। इस टैक्स में कुछ मानक तैयार किए गए हैं, जिसमें कहा गया है कि जो गाड़ियां ज़्यादा प्रदूषण करती हैं उन पर ग्यारह सौ पचास रुपये से लेकर नौ हज़ार रुपये तक का टैक्स देना होगा। दोस्तों लंदन में अल्ट्रा लो एमिशन भी बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर की सुरभि जायसवाल को एम बी बी एस में गोल्ड मेडल दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है खंडवा। हाल ही में खंडवा की सुरभि जायसवाल को एम बी बी एस में गोल्ड मेडल दिया गया है। इन्होंने एम बी बी एस परीक्षा में बयासी प्रतिशत अंक हासिल किए हैं, जिस कारण इन्हें यह गोल्ड मेडल प्रदान किया गया है। दोस्तों अब बात आई है खंडवा की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट खंडवा के बारे में बता दें। खंडवा में चार कुंड स्थित हैं, जिनके नाम है सूरज कुंड, पदम कुंड, भीम कुंड और रामेश्वर कुंड। दोस्तों खंडवा में ही ओमकारेश्वर शिवलिंग स्थित है, जो भारत के बारह शिवलिंगों में से एक है। चौबीस अवतार मंदिर, शंकराचार्य की गुफाएं खंडवा में ही स्थित है। दोस्तों तुलजा भवानी मंदिर, नवचंडी देवी धाम, भवनाथ मंदिर, ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग यहाँ की प्रमुख मंदिर है।
दोस्तों, फिल्म अभिनेता किशोर कुमार की जन्मस्थली है। सुरमैनिया व मानधाता अभ्यारण्य यहीं पर है। कपास उत्पादन के लिए सुनहरा जिला उपनाम से जाना जाता है। दोस्तों, प्रदेश का एकमात्र गांजा उत्पादक जिला है खंडवा। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, जो भी आपको जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड डाउट होते हैं वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उनका आंसर जरूर देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.